हाँ welcome back. मैं नरेंद्र कुमार आपका अपना ही चैनल स्टॉक एडवाइस पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड्स, तो इस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा ताकि आपकी सारी की सारी जानकारी समझ में आ सके। और वीडियो शुरू करने से पहले करता हूँ छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और उसके बाद बेल आइकन भी क्लिक करना नहीं भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक INTRADAY के लिए एक ज़बरदस्त एफिशिएंट वाला intraday strategy, intraday trading setup. तो आज इस वीडियो को आखिरी तक आप देखेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको जानकारी मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो शुरू करते हैं और सीखते हैं। फ्रेंड, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैं अभी H D F C bank के चार्ट पे हूँ और इसमें क्या करना है, आप यहाँ पे देख रहे होंगे मैं candlestick पैटर्न नहीं लिया हूँ। तो सबसे पहला जो हम लोग को चार्ट जो चाहिए, जो चार्ट का जो पैटर्न जो होना चाहिए तो वो होना चाहिए हम लोग को रेनको में होना चाहिए। जैसे हम लोग होता है ना candlestick लाइन चार्ट, तो हम लोग को रेनको चार्ट लेना है, ठीक है। अब आप यहाँ पे रेनको आपको कहाँ से मिलेगा, तो रेनको आपको मिलता है यहाँ से, ठीक है। बार लेना है, कैंडल लेना है, एक नासी लेना है, लाइन एरिया, तो यहाँ पे आपको रेनको मिल जाएगा और इसको आपको ड्रॉ कर देना है। अब ये ड्रॉ करने के बाद अब इसमें और क्या करना मैं भी आपको बता रहा हूँ। तो ये आपको सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप इसको बाय डिफॉल्ट ए टी आर फोर्टीन पे छोड़ दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा और समझने की कोशिश करते हैं कि इसका क्या बेनिफिट है। हम लोग जब एक ट्रेंड बनता है ना तो उसका हम लोग यहाँ पे बेनिफिट ले सकते हैं, ठीक है। और ये आप चाहे INTRADAY DAY TRADING करते हो या आप स्विंग TRADING करते हो, ये सभी जगह बहुत ही ज़बरदस्त एफिशिएंट के साथ आपको जो है ये आपको रिजल्ट देता है। तो अभी चलते हैं और हम लोग को एक MACD इंडिकेटर लेना है और MACD इंडिकेटर ले लिए। और जो हमारे पहले से व्यूअर हैं तो मैं बताऊंगा कि MACD के साथ दो मूविंग एवरेज तो लेना जरूरी है। एक क्यों है, मैं इस पर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा तो आप लोग को ज़्यादा समझ में आ जाएगा, ठीक है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, जिस तरीका से आप लोग लाइक शेयर करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद। और फ्रेंड्स, आज हम लोग इसी पे बात करने वाले हैं, राइट। अब ये सिंपल सी बात है कि जब जब, ठीक है, ये जब आपको इक्यासी सॉरी आपको रेनको प्लस आपको मूविंग एवरेज और इक्यासी अगर आपस में, ठीक है, अगर बाई और सेल करते हैं तो उसी डायरेक्टरी में आपको काम करना है। चलिए मैं एक अलग चार्ट पर दिखाता हूं कि इसको INTRADAY में काम कैसे करना है। तो फ्रेंड्स, ये आर बी एल बैंक का है चार्ट है और आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा।
वो क्या है। सबसे पहला कि रेनको चार्ट आपको एक ट्रेंड में आपको कुछ बीच में कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। रेनको चार्ट एक में क्या है, कैसे काम करता है, मैं उस पर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा ताकि आपको बेसिक जानकारियां उसका मिल सके, ठीक है। अब मगर हम लोग यहाँ पे STRATEGY की बात कर लें तो ये क्या है कि आप ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पे आपका मूविंग एवरेज क्रॉसओवर हुआ है और यहाँ पे आपका जो है MACD भी क्रॉसओवर दिया है, वो भी जीरो लाइन के नीचे और वो भी सेल सिग्नल में। तो ये अच्छा है, एक अच्छा सेटअप था आपको शॉर्ट सेलिंग के लिए, राइट। शॉर्ट सेलिंग के लिए एक जबरदस्त अपॉर्चुनिटी मिला है। और मैं बार-बार बोलता हूं कि आपको सिर्फ और सिर्फ ट्रेंड को आइडेंटिफाई करके और आपको डाउन ट्रेंड में सिर्फ डाउन करके चलना है। और मैं बता रहा हूं कि आप इसको जब भी आप एक बैक टेस्ट कर लीजिए या कुछ भी कर लीजिए, आप जब जब इस डाउन ट्रेंड में आपको जब जब ये सेल दिया है, ठीक है, ये जब जब सेल दिया है, आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि आपको ये कितना प्रॉफिट दिया है, आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। मैं थोड़ा सा इसको चार्ट को बड़ा करता हूँ, ठीक है, मैं चार्ट को थोड़ा सा बड़ा किया। अब आप यहाँ पे देखिएगा कि ये जो यहाँ पे आपका क्रॉसओवर मिला, ये जो आपका क्रॉसओवर कहाँ पे मिला, यहाँ पे ऑलरेडी मूविंग एवरेज में क्रॉसओवर था और आपका यहाँ से मार्केट देखिए कितना नीचे चला जाता है। तो ये आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीका से एक काम करेगा और आपको इसमें ज़्यादा कुछ देखने की ज़रूरत भी नहीं है। आपको एक छोटी सी जानकारी और बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दिला सकता है। और ख़ासकर जब भी आप ट्रेंड को यूज कर रहे हो तो आपको ट्रेंड आइडेंटिफाई करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अब फ्रेंड्स देखिए, अब यहाँ पे बात आता है कि क्या प्रॉफिट होना चाहिए, क्या लॉस होना चाहिए। तो देखिए वो आपको candlestick पैटर्न आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। आपको candlestick पैटर्न होना चाहिए, आपका सही मनी मैनेजमेंट होना चाहिए। जब तक आपका सही मनी मैनेजमेंट नहीं होगा आपको यहाँ पे मार्केट में कभी भी प्रॉफिट नहीं बन सकता है। अब एक चीज़ और मैं लेके चलता हूँ, एक आध सिग्नल मैं और देखता हूँ, राइट। अब एक सिग्नल यहाँ पे देखिए, ये जब ऐसा बन गया, जब भी ये इस सिचुएशन बना, उसके बाद देखिए मार्केट क्या गजब का नीचे गिरते चला गया। आप ध्यान से देखिए क्या प्रॉफिट दे रहा है, कितना लंबा लंबा आपको प्रॉफिट मिलेगा। बट आप अगेंस्ट ऑफ द ट्रेंड यहाँ पे बाय करने की सोचेंगे आपको लॉस हो जाएगा। तो अगेंस्ट ऑफ द ट्रेंड कभी नहीं जाना है, आपको वेट करना है, वॉच करना है। फ्रेंड्स इसी को तो बोलते हैं कि जो जितना वेट एंड वॉच करता है वो उतना अच्छा ट्रेडर बनते जाता है। यहाँ पे ये नहीं कि बस सिग्नल मिला और एंट्री होगी, और बहुत कुछ है। ऐसा नहीं कि ये STRATEGY आपको हर जगह बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा, बट अगर आप इसको सारी चीज़ों को समझते हुए काम करेंगे, डाइवर्जन सारी चीज़ों को देख लेंगे, सारी चीज़ों को करेंगे, तो देन ये आपको एक अच्छा प्रॉफिट दिला सकता है।
राइट। ये नहीं कि बस चल दिए और हम लोग को तो भैया high efficient intraday trading setup लगा के रखें, हम लोग तो एंट्री बस सिग्नल मिला कि इंटर किए, तो वैसे स्थिति में जो है आपको लॉस होने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अब इसको यहाँ के बाद अब आपको क्या करना थोड़ा सा और समझते हैं। जैसे देखिए ये डाउन ट्रेंड में जहाँ जहाँ भी आपको ये मिला उसको इस तरीका से आप देख सकते हैं, आप देखिए ध्यान से। और यहाँ पे तो जो मैं बताया था वो चीज़ मीट हो रहा है, हिस्टोग्राम का नहीं बनना और उसके बाद ऐसा बनना मतलब कि भैया मार्केट में बहुत बड़ा रैली आने वाला है। तो ये सारी चीज़ें आपको समझना होगा, ये नहीं कि बस यूं ही कर दिए हो जाएगा। अरे भैया कुछ नहीं होगा, आपको करना होगा। इंडिकेटर जो है ना, अब मैं थोड़ा सा आपको इधर ध्यान लाना चाहूँगा, इंडिकेटर जो है उसका काम है इंडिकेट करना। कोई भी जो इंडिकेटर है वो अपने अपने स्ट्रेंथ के हिसाब के से कैलकुलेशन पे उसको सेट किया गया और वही कैलकुलेशन करके आपको बता देता है। बट आपको जो सिग्नल लेना है वो आपको लेना है, वो एक इंडिकेट करेगा, सिग्नल आपको बनाना है और आपको उस पर ट्रेड करना है। तो ये इस बात को आप एकदम समझ लीजिए, जो बिगनर हैं उनके लिए ये तो रामबाण की तरह काम करेगा कि आप ये नहीं कि जल्दीबाजी कर गए, आज देखे कल मार्केट में जाकर उसको ट्रेड कर रहे हैं। ऐसा अगर करते जाएंगे, मैं बता रहा हूं कि आप लॉस पे लॉस, लॉस पे लॉस करते जाएंगे, बट आप सोच ही नहीं पाएंगे कि मेरा लॉस कैसे हो रहा है। ठीक है, तो इस तरीका से फ्रेंड्स आपको जो है इसको देख के ट्रेड कर सकते हैं। और मैं आपको एक बार ये करा दूं कि आपका टाइम फ्रेम 15 मिनट का है। ठीक है, अब ये ऐसा नहीं कि 5 मिनट में काम नहीं करेगा, ऐसा नहीं है, ये काम 5 मिनट में भी करता है, बट मैं पर्सनली जो है 15 मिनट ही प्रेफर करता हूँ, तो मैं उसी पे आपको बताता हूँ। बट बहुत से कुछ व्यूअर का होता है 5 मिनट, तो मैं उसको 5 मिनट पे भी सेट कर दूँ। तो ये इसमें नंबर ऑफ जो सिग्नल हैं वो ज़्यादा दिखाई देंगे, ये ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको सामने देखिए दिख रहा है कि ये जीरो लाइन के नीचे आपको यहाँ पे सेल सिग्नल मिला और 5 मिनट में भी देखिए कैसे मार्केट नीचे जाता गया। ठीक है, तो ये बहुत ऐसा नहीं है कि आपको बशर्ते आपको एक ही चीज़ पिक करना है, वो करना है ट्रेंड। ट्रेंड आप एक बार अगर पिक कर लेते हैं, ट्रेंड अगर आप एक बार अगर पिक कर लिए ना, तो फिर ये तो भैया आपको लॉटरी लग जाएगा, ऐसा प्रॉफिट देता है। देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कितना अच्छा प्रॉफिट दिया है। तो ये सारी चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए। आप जितना ये सारी चीज़ें पे फोकस करते जाते हैं, आपका TRADING एक्सपीरियंस जैसे जैसा बढ़ता जाएगा वैसे वैसे जो है आपको ये मिलता जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि ए MACD तो ऊपर की तरफ जा रहा था, मार्केट नीचे की तरफ जा रहा था, और then फिर यहाँ से निगेटिव दिया और वो भी देखिए कैसे चल रहा है। तो आपको ये सारी चीज़ें एकदम क्लियर होना चाहिए कि आपको सेलिंग करनी है तो कहाँ करनी है। आप एक चीज़ ध्यान लगा के देखिएगा कि जब भी जीरो लाइन के नीचे सिर्फ एक डाइवर्जेंस खाली छोड़ आके अगर खाली काम कर लिया जाए तो इसका एक्यूरेसी बहुत ही अच्छा निकल के आता है। पहले देखिए फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले इस पर कुछ बारीकियां मैं अध्ययन करता हूं, कुछ ट्रेड करता हूं और then मैं आप लोग के साथ शेयर करता हूं। तो आप इसका कितना एडवांटेज लेते हैं ये आप पे डिपेंड करता है। और ज़्यादा जानकारी चाहिए हमारे ट्रेनिंग कोर्स को ज्वाइन करके आप इसको सीख सकते हैं कि कब रेनको यूज करना है। ऐसा थोड़ी है कि हर जगह रेनको लगा दिए, किस मार्केट कंडीशन में क्या लगाना है, किस मार्केट सिचुएशन के हिसाब से, मार्केट के सेंटीमेंट के हिसाब से अपना इंडिकेटर, अपना STRATEGY बदलना पड़ता है। ये नहीं कि आपका मार्केट का सेंटीमेंट कुछ भी हो और आप एक ही पे लगे हुए हैं लगे हुए हैं, तो ऐसे में आप ज़्यादा प्रॉफिट नहीं बना पाएंगे। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि जो मैं समझाना चाह रहा था वो आप समझे होंगे और ये आपको ज़रूर INTRADAY TRADING में हेल्प करेगा और आप उससे प्रॉफिट बना पाएंगे। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, इंतज़ार रहता है। और मैं जो भी रिप्लाई जो होता है, जो भी डाउट होता है मैं उस पर जवाब भी देता हूं। तो आप वहां पे कमेंट कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक तो बनता है, ताकि आज अच्छा दिन है और मैंने एक अच्छा STRATEGY आप लोग को इजी टू यूज STRATEgy दे दिया, तो आपको इस पर थोड़ा सा बैक टेस्ट कीजिए और आप इसको अच्छा से भुना सकते हैं आप अपने TRADING में। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।